सभी को नमस्कार और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। स्वागत आज इसलिए भी है क्योंकि अब कल तक आप लोगों ने AEES के उम्मीद करता हूँ कि सबने फॉर्म फिल कर दिए होंगे। ओके, तो अब फॉर्म फिल होने के बाद अब अगली जो प्रक्रिया है, अगला स्टेप है, क्योंकि फॉर्म फिल करने से जॉब या नौकरी नहीं लगती, ये आप सभी को पता है। तो जिस तरीके से आप लोगों ने एक जो प्रीवियस ईयर पेपर हम लोगों ने सेक्शन, अ, बनाया था, उसको बहुत सारा आप लोगों ने प्यार दिया है, तो उसी तरीके से उम्मीद करता हूँ। देखो आप लोग जब देखते हो ना और चीज़ों को सराहते हो तो हमें भी देखो मोटिवेशन लेवल की ज़रूरत होती है थोड़ी सी, तो बेहतर है अ, अगर आप लोग जो हम लोग टीचिंग की, जैसे टीचिंग मेथडोलॉजी की वीडियो बनाते हैं गोविंद सर, तो वो आप लोग बहुत प्यार देते हो तो सर को भी जोश मिलता है। तो हम लोग धीरे-धीरे कोशिश कर रहे हैं कि जो भी सिलेबस है कंप्लीट, अ, अ, कपिल सर भी आपके जो करंट अफेयर्स की क्लासेस है वो बहुत जल्दी शुरू कर देंगे। क्लास शुरू होने से पहले ही बता दूं आप लोगों को कि अगर आप लोगों ने एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो कर लो। क्यों कर लो? रीज़न ये है कि जो ये AEES का जो पेपर है, AEES के पेपर यहाँ पे दो पेपर आपके बिल्कुल उसी फॉर्मेट में एप्लीकेशन पर अवेलेबल हैं। तो जाओ वहाँ पे पेपर को दो, अपने मार्क्स चेक करो और सॉल्यूशन चाहिए उसके बाद डिटेल सॉल्यूशन चाहिए कि कैसे हुआ, ओके, तो उसके लिए आप यहाँ पर हमारे पास जो भी वीडियोस हैं, जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर की AEES की एक प्लेलिस्ट ही बना रखी है, तो उसमें आपको सारे के सारे वीडियोस एक साथ मिल जाएंगे। चलो, uh, without wasting any more time जल्दी से शुरू करते हैं। ये वर्ड प्रॉब्लम, uh, काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे थे, तो अभी जो चलेगा इस वीक में वर्ड प्रॉब्लम के ही क्वेश्चंस, आ, सॉल्व करेंगे हम लोग। डेली आठ से द-, दस से बारह क्वेश्चन की कोशिश रहेगी, ठीक है। तो कॉपी पेन लेकर के बैठ जाओ सभी। पहला क्वेश्चन है अ नंबर, अ नंबर, एक minute, yes, a number consists of two digits. If the number formed by interchanging the digit is added to the original number, the resulting number must be divisible by. देखो जो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन होते हैं ना, पहली कोशिश तो किया करो ऑप्शन से करने की। ऑप्शन से अगर ना हो रहे हो, दिक्कत आ रही हो, तो अगले स्टेप पे फर्दर जाने की कोशिश रहती है। देखो कह रहा number consist of two digit number, और जो इसको इंटरचेंज करने पे जो, अ, नंबर हमें प्राप्त हो रहा है वो इनमें से किससे डिविजिबल है। कोई सा भी नंबर लिया, इक्कीस, बारह, इनको जोड़ा दो और एक तीन, तैतीस। ओके, अब देखो ग्यारह से हो रहा है, तीन से भी हो रहा है, कोई और नंबर ले लो, पैंतीस ले लो, पैंतीस और ये कितना हो जाएगा, सॉरी थ्री फाइव फाइव थ्री, क्योंकि इंटरचेंज करने के लिए five three eight five three eight. अब देखो ये तीन से नहीं हो रहा, ऐसे जितने भी नंबर लेंगे हम लोग तो ये किससे हो रहा है, तैतीस डबल एट ग्यारह की टेबल हमें दिख रही है, तो ये option number A will be correct. ये तो हो गया हमें ऑप्शन से करने का। अब इसको डिटेल में भी देख लेते हैं भाई। ओके, पहले उसने क्या कहा, number consist of two digit number. तो टू डिजिट नंबर के लिए हमें क्या करना होता है, आ, उन डिजिट्स को लेट करना होता है। Let digit at unit place be x and tens place be y. तो number formed is ten y plus x, ये हो गया। ओके, अब आ, इसको इंटरचेंज कर दिया गया। ओके, इंटरचेंज कर दिया गया मींस ये यूनिट प्लेस पे आ गया और ये टेंस प्लेस पे आ गया। तो जो ये नंबर है, आ, जो ये नंबर है, अब ये नंबर न्यू नंबर क्या हो जाएगा, न्यू नंबर will be, मैं डायरेक्ट लिख देता हूं क्योंकि यूनिट और टेंस तो हो गया, ये हो जाएगा टेन एक्स प्लस वाई। ओके, अब इसने कहा इन दोनों को जोड़ना है, अरे तो जोड़ दो, टेन एक्स प्लस वाई, ये कितना हो गया, ten y plus y, eleven y, ten x plus x, eleven x. Okay, तो eleven common y plus x. तो क्लियर यहाँ पे इलेवन जब ये कॉमन आ गया तो क्लियर है कि ये नंबर जो होगा किससे डिवाइड होगा, इलेवन से होगा। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। दोनों समझना है, दोनों के दोनों समझना है। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट कहता है the product of two numbers is 120 and the sum of their squares is, the product of two numbers is 120 means xy equals 120 and the sum of their squares is, sum of their squares is 289. Okay, the sum of the numbers is, हमें क्या निकालना है, x plus y निकालना है। ओके, x plus y की हमें वैल्यू निकालनी है। सिंपल सा तरीका, जब भी ऐसे स्क्वायर दिख जाए, अब मैं हर एक क्वेश्चन के लिए बता रहा हूं, अगर x square minus y square होता है तो x plus y x minus y, वो फॉर्मूला 90% क्वेश्चन में लगने के चांसेस होते हैं। यहां पर है तो इनका यूज जरूर होगा। अब यूज कैसे होगा, स्क्वायरिंग कर दो। ओके, तो x square plus y square plus two x y. Okay, हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, हमें तो x प्लस वाई की वैल्यू निकालनी है, बट हमने अभी स्क्वायरिंग करी है फॉर द टाइम बीइंग। अब देखो कैसे जो जो आंसर निकल के आएगा अब उसका हम लोग रूट कर देंगे, यहां से भी हमारा आंसर निकल सकता है। चलो देखो, X square plus y square two eight nine plus two into one twenty. Okay, ये आ गया, ये कितना आ गया? टू एट नाइन प्लस एक सौ बीस दूनी दो सौ चालीस, इसको ऐड करो तो ये हो जाएगा, अ, दो दो चार, this will be five two nine. Okay, अब ये किसके बराबर आया? देखो ध्यान दो, x प्लस वाई के होल स्क्वायर के बराबर आया ये फाइव टू नाइन। ओके, हमें क्या निकालना है? हमें तो निकालना है सिर्फ ये। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो अब मैंने आपको क्या बता रखा है कि अगर कोई चीज प्लस में है, इक्वल के इधर जाती है माइनस में, माइनस में है तो प्लस में, मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में, डिवाइड में है तो मल्टीप्लाई में, उसी तरीके से स्क्वायर में है तो रूट में, और अगर रूट में है तो स्क्वायर में। ये आपको ध्यान रखना है। ओके, अब यहाँ पे ये स्क्वायर में है, ये क्या हो जाएगा? रूट में, और 529 अगर स्क्वायर नहीं याद किए हैं तो याद करना शुरू कर दो, क्योंकि टाइम बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हर एक एग्जाम में। AEES के में कह सकते हो कि हाँ 100 क्वेश्चन है, 2.5 घंटे है, बट AEES में अभी के लिए ना, आगे KVS की वैकेंसी आ जाएंगी, फिर DSSB की वैकेंसी आ जाएंगी, उनमें क्या करोगे? KVS में 150 क्वेश्चन है, DSSB में 200 क्वेश्चन है, टाइम भी कम है, तो अभी से अपनी स्पीड, अ, इसको ट्रायल की तरह लो। तो ये क्या हो जाएगा? 23, option number A will be correct. चलो quickly move on to next question. The sum of all the three digit numbers each of when which on divided by 5 leaves remainder 3 is. अब प्रश्न को समझते हैं। उन सभी तीन संख्या, तीन अंकों की संख्याओं का हमें योग निकालना है जिसको 5 से डिवाइड करने पर 3 रिमाइंडर आता हो। ओके, अब सबसे पहली संख्या हम कैसे निकालते हैं? देखो सबसे तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या 100। ओके, ये तो कंप्लीटली डिवाइड होता है, तो अगर 101 होगा एक आएगा रिमाइंडर, 102 होगा तो 2 आएगा रिमाइंडर, और 103 होगा तो 3 आएगा रिमाइंडर। ओके, मींस हमें यहां से, अ, क्या पता लगा कि 103 is first number, इसके बाद 108, इसके बाद 113, और इसी तरीके से कंटिन्यू करोगे तो तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी आ जाएगी? तो ये आ जाएगी 998। ओके, अब ध्यान दो, अब आप लोगों ने एक फॉर्मूला क-, अ, अ, कर रखा होगा, फॉर्मूला याद कर रखा होगा एपी में, n by two A plus L अधिकतर बच्चों ने कर रखा होगा। ओके, पहले हम लोग फॉर्मूले से करते हैं, फिर इसको समझेंगे कि इस फॉर्मूले की लिमिटेशन क्या है, और अगर आपको पैटर्न पता है तो आप उस पैटर्न की मदद से किस आसानी से किसी भी क्वेश्चन को कर पाओगे, जहां पे ये फॉर्मूले कई बार फेल भी हो जाते हैं। ओके, देखो अब ये समझो 103, 108, 100, यानी कि हर 10 में क्या है, दो है, दो नंबर आ रहे हैं ऐसे, तो 100 में कितने आ जाएंगे, 20 आ जाएंगे। 100 से लेकर नौ सौ अट्ठानवे तक टोटल ये 900 नंबर है, मींस टोटल कितने हो गए, 20 इंटू नाइन मींस 180 हो गया। ओके, तो क्या आ जाएगा फॉर्मूले से 180 by 2, first term is 103 and last term is 998। Okay, अब इनको ऐड करो, ये 90 आ गया, इन सबको जोड़ा तो ये आ जाएगा हमारा, अ, एक हज़ार एक इंटू ग्यारह सौ एक, नौ एकम नौ, एक मिनट, एक तो जीरो आ जाएगी, नौ एकम नौ जीरो, यस, ये हमारा राइट आंसर आ गया। ओके, पर देखो इसकी लिमिटेशन, क्योंकि देखो क्वेश्चन की मदद से हम लोग कंसेप्ट भी कोशिश करते हैं, जो कंसेप्ट बीच में आ रहे हैं वो भी समझ लो। अब समझो यहां पर अगर मैं इस क्वेश्चन में ये कह दूं कि 998 तक ना निकाल करके आपको 993 तक निकालना है, तो क्या करोगे, तो फंस जाओगे। ओके, 998 तक ना निकाल के 993 तक निकालना है, या मैं इसको ऐसे कह दूं कि, अ, 103 से शुरू ना करके 108 से हमें शुरू करना है, तो हम क्या करेंगे, तब तो फंस जाएंगे, क्योंकि पेयर इसमें क्या हो जाएंगे, जैसे यहां पे 90, 180 संख्याएं बनी, इन that situation कितनी संख्या बनेगी, 179। फिर उसको पॉइंट में लाओगे, पॉइंट में मल्टीप्लाई करोगे, तुम्हारे लिए चीजें कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगी। अब समझो इसको आसानी से कैसे कर सकते हो। देखो मैं ये एग्जाम्पल ना लेकर के छोटा एग्जाम्पल लेकर के बताने की कोशिश करता हूं आपको। Let's say एक से हमें 10 तक जोड़नी है, या क्योंकि गैप ले रखा है तो हम भी गैप ले लेते हैं। ओके, आ, 2 4 6 8 10 12, ठीक है। अब पैटर्न देखो क्या फॉलो होता है, कुल मिलाकर के इन दोनों को जोड़ा, 12 और 2 14, इनको जोड़ा तब भी क्या आ जाएगा 14, इनको जोड़ा तब भी क्या आएगा 14। ओके, तो हमने ये पैटर्न देखा कि कुल मिलाकर के फर्स्ट एंड लास्ट टर्म को जोड़ने पे 14 आ रहा है और टोटल पेयर्स कितने हैं, 3 हैं, तो 14 तिया 42, ये हमारा आंसर आ गया। ओके, अब समझ, समझो कि अगर बीच में एक संख्या गायब कर दी, या यही ये 12 तक ना होकर के ये रहता 10 तक, two plus four plus six plus eight plus ten, इस सिचुएशन में क्या करते? ओके, क्योंकि फॉर्मूला तो वही है। अब यहां पर क्या करो, पहली संख्या को छोड़ दो या फिर आखिरी संख्या को छोड़ दो, ओके, क्योंकि हमारे कंप्लीट पेयर हो जाएंगे। अब देखो कैसे, यहां पर 10 और 4 14, 8 और 6 14, 14 के कितने पेयर बने? 2, 14 दूनी 28, और ये जो पहला नंबर था इसको ऐड कर दो, ये तुम्हारा आंसर आ जाएगा। और सबसे बड़ी बात, n by two A plus L, ये फॉर्मूला भी तुम्हें रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जस्ट पैटर्न फॉलो हो रहा है। फर्स्ट लास्ट का नंबर को हमने ऐड किया, यहां पे भी देखो क्या हो रहा है, first and last 998 plus 103, 998 plus 103 कितना हो गया, 1101 आ गया। अब 103 से लेकर के 998 तक कुल संख्याएं हैं 180, पेयर कितने हैं, क्योंकि हम तो दो नंबर को एक साथ ले रहे हैं, तो पेयर कितने हैं, तो ये 90 पेयर। तो बात वही आई जैसे हमने वहां मल्टीप्लाई किया था वैसे यहां पर भी हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो चलो उम्मीद करता हूं समझ आ गया होगा। अगले प्रश्न पर आते हैं। The sum of all the three digit number is, okay, तीन अंकों की सभी संख्याओं का योग क्या है? ओके भाई, तीन अंकों की सभी संख्याएं, तो सबसे छोटा नंबर 100। अब हमें क्या करना है, 100, 101 इस तरीके से, और सभी संख्याएं, तो लास्ट सबसे बड़ा कहां जाएगा, 999 तक जाएगा। अब यहां पर फिर से वही पैटर्न फॉलो करो, क्या 100 और 999, ये कितना हो गया 1099। 100 से लेकर के 999 तक कुल कितनी संख्याएं हुई, 900। पेयर कितने बने, तो ये कितने पेयर बने, 450। तो बस इसकी गुणा आप कर देंगे, आ, 1099 की गुणा कर दो 450 से, आ, थोड़ा सा टाइम लगेगा, कोई बात नहीं, लगने दो, कर देते हैं इसको 10 यहीं पे कर लेते हैं। 45, पाँच नेम पैंतालीस, ओके, चार, पाँच नेम पैंतालीस, चार उनचास, चार, पाँच जीरो जीरो चार, पाँच एकम पाँच, छत्तीस तीन, छत्तीस तीन उनतालीस, तीन, और ये चार एकम चार, तो पाँच नौ और छः पंद्रह, लास्ट में एक ज़ीरो तो आ ही गया है। डबल फाइव ज़ीरो देखो किसमें है, डबल फाइव ज़ीरो इसमें है, यही हमारा आंसर आ जाएगा। ऑप्शन से भी कभी ना कभी हमारे पास देखो, चीजें कैसे इसमें कर सकते हैं।
लास्ट में हमें पता है 450 है तो लास्ट में जीरो तो आना ही आना है। इसमें जीरो नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, तो किसमें है? जिसमें है वही हमारा डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। ओके, तो इस तरीके से छोटी छोटी ट्रिक्स अपना करके आप प्रश्न को जल्दी कर सकते हो। अगला प्रश्न, a boy was asked to find three fifth of a fraction. एक लड़के को कहा गया कि वो फ्रैक्शन का थ्री फिफ्थ निकाले। Instead he divided the fraction by three by five. वो ये करने की बजाय वो क्या कर गया, उसने थ्री बाई फाइव से डिवाइड कर दिया। मींस यहां पे अगर इसी को चेंज हो जाएगा तो ये उसने कर दिया फाइव बाई थ्री। ओके, मैं यहां पे रब कर देता हूं। अब and got an answer which exceeded the correct answer by thirty two by seventy five. मतलब सही आंसर क्या आना था, ये आना था, उसने कर दिया ये, जिसकी वजह से ये नंबर जो आंसर आना था उससे बत्तीस बटा पिछहत्तर ज्यादा आ गया, विच एक्सीडेड। तो कौन ज्यादा है, ये ज्यादा है, तो ये ज्यादा है, तो अगर हम इसमें ऐड कर देंगे थर्टी टू बाई सेवेंटी फाइव तो क्या हो जाएगा, यहां हमारा इक्वेशन बराबर हो गई। अब इसको सॉल्व कर लेना है आपने, तो कर लेते हैं सॉल्व। ये क्या हो जाएगा, फाइव एक्स बाई थ्री, ये माइनस हो गया three x by five equal to किसके आ जाएगा, बत्तीस बटे पिछहत्तर के। तो तीन पंजे पंद्रह, पच्चीस x minus nine x equals thirty two by seventy five. अब ये कितना आ गया, sixteen x by fifteen equal thirty two by seventy five. तो x की वैल्यू निकलेगी जस्ट ये फिफ्टीन बाई सिक्सटीन हो जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस, पंद्रह पच्चे पिछहत्तर। मीन्स x की वैल्यू क्या आ गई, टू बाई फाइव आ गई। अब ध्यान दो यहां पर, यहां पे वो x की वैल्यू नहीं निकालनी, उसने क्या कहा है, the correct answer is, correct answer क्या है, तो करेक्ट आंसर तो क्या था, जो नंबर था उसको थ्री बाई फाइव से मल्टीप्लाई करना था। तो नंबर क्या है टू बाई फाइव, इसकी मल्टीप्लाई कर दो थ्री बाई फाइव से, तो six by twenty five option number B, ये हमारा करेक्ट आंसर है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। Of the three numbers the second is twice the first. Of the three number second is twice the first. अब प्रश्न को यहां पर समझना, यहां पर जो भी बात हो रही है वो सेकंड के बारे में ही हो रही है।
जो भी बात हो रही है वो किसके बारे में हो रही है? सेकंड के बारे में हो रही है। तीन नंबर में से, तीन संख्याओं में से दूसरा पहले का दो गुना है, twice the first and is also thrice the third. बात दोनों में दूसरे के बारे में ही हुई है। ओके, ट्वाइस द फर्स्ट, तो अग, अगर मैंने फर्स्ट को पहले एक्स माना तो सेकंड क्या हो जाएगा? ट्वाइस। अब इसने क्या कहा, बात सेकंड के बारे में ही है, सेकंड ही क्या है? थ्राइस द थर्ड। जो ये नंबर है तीसरे नंबर का तिगुना है, तीन गुना है। तो अब देखो बातों को कहने के दो तरीके होते हैं, वो तीन गुना है तो वो तीन, आ, वो उसका तिहाई है। दूसरी ये संख्या इसका तीन गुना है तो हम इसको क्या कह सकते हैं, ये इसका तिहाई है। जैसे आ, समझो मान लो ये है, ये तीसरी स-, आ, ओके, ये दूसरी संख्या, ये तीसरी संख्या, दूसरी संख्या तीसरी संख्या का तीन गुना है, है तीन गुना। हम इसको ऐसे भी तो कह सकते हैं कि तीसरी संख्या दूसरी संख्या का एक तिहाई है, रिवर्स। ओके, तो एक तिहाई हमने कर लिया। अब इसकी मदद से क्या करना है, यहाँ पे इक्वेशन को कंप्लीट नंबर में ले आओ। कैसे ले आओगे? अपॉन में थ्री है, सबको तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तीन एक्स छह एक्स और यहाँ पे तीन से मल्टीप्लाई हुआ तो ये कैंसिल, मीन्स ये क्या आ गया दो एक्स। बड़ी आसानी से तुम्हारा ये हो जाएगा। अब बढ़ते हैं आगे। If the average of these numbers is 44, इन तीनों का एवरेज, तो एवरेज कैसे निकलता है? छह तीन नौ और दो ग्यारह एक्स बटे में तीन is equal to 44। Largest number is, तो पहले हमें नंबर तो निकालना पड़ेगा। नंबर क्या आ गया? थ्री बाई इलेवन, ट्वेल्व आ गया। अब लार्जेस्ट नंबर क्या है? लार्जेस्ट नंबर सिक्स एक्स है, तो ट्वेल्व सिक्स जा seventy two, option number C is correct. Okay, चलो बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। चलो अगले प्रश्न पे बढ़ने से पहले थोड़ा सा पानी भी पी लेते हैं भाई। एक हिंदी में मुहावरा भी आता है, अगर आप लोगों ने सुना हो, पानी पी के कोसना। ओके, सुना है? किस किस ने सुना? कमेंट करके बताओ जल्दी से। <clears throat> चलो भाई, प्रश्न कहता है the sum and product of two number are 12 and 35। Sum and product यानी कि ये सम है और ये प्रोडक्ट है। जिस सीक्वेंस में यहां पर दिया जाता है उसी सीक्वेंस में वहां पर भी आगे भी रहता है respectively. The sum of their reciprocals will be. अब देखो ये ऐसे प्रश्न देखने में बड़े हमें मुश्किल लगते हैं। ओके, आ, ओके, सम बोला, हमने सम लिख लिया twelve x y thirty five. हमें निकालना क्या है? One upon x plus one upon Y, ये निकालना है। The sum of their reciprocals, तो रेसिप्रोकल्स तो यही हुआ। अब सोचोगे ये कैसे निकलेगा। नॉर्मली देखो क्या करते हैं हम लोग, हम लोग जो गिवन रहता है ना उसी से आंसर की तरफ हम जाने की कोशिश करते हैं। नॉर्मल, नॉर्मल अप्रोच होती है। पर कई क्वेश्चन देखो ये कैसे इजी हो जाएगा तुम्हारा। अगर एलसीएम लिया X Y Y plus X, अब वाई प्लस एक्स कितना दिया हुआ है बारह, एक्स वाई कितना दिया हुआ है थर्टी फाइव, आ गया twelve by thirty five, option number A correct हो गया। तो ऐसे ये क्या ये चीजें हैं ना, ये प्रैक्टिस से आएँगे आप लोगों को, तो कोशिश करो आप भी प्रैक्टिस करो, ओके हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है a two digit number is three times the sum of its digit. Okay, अब टू डिजिट नंबर बोला है तो हमें क्या करना पड़ेगा, डिजिट को तो लेट करना ही पड़ेगा। तो लेट यूनिट प्लेस पे एक्स, टेंस प्लेस पे वाई, तो number will be ten y plus x. Okay, two is three times the sum of its digit. जो इसने कहा स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन वैसे ही होते हैं, जैसे जैसे बोलता जाए वैसे वैसे करते चले जाओ। एक दो अंकों की संख्या, एक दो अंकों की संख्या अपने अंकों के जोड़ के तीन गुने के बराबर है, अपने अंकों के जोड़ के तीन गुने के बराबर है, कर दिया। ओके, पहला हो गया। If 45 is added to the number its digit are interchanged, ये तो पहली इक्वेशन हो गई। दूसरी यहां पर बनेगी इफ 45, ओके एक minute, ten y plus x, if 45 is added to the number digits are interchanged, means ये क्या हो जाएगा ten x plus y, digit interchange हो गए तो नया नंबर क्या आ जाएगा ten x plus y. Okay, अब इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लो। ओके, टेन वाई प्लस एक्स, इधर ये तीन एक्स तीन वाई आ जाएगा तो मैं इसको डायरेक्ट कर लेता हूं यहाँ पे तीन एक्स माइनस तीन वाई, तो एक इक्वेशन आ गई, आ, दस वाई में से तीन वाई गया, seven y minus two x equals zero, और यहाँ पे इसको सॉल्व करो, आ, ओके ये वाई को इधर ले आते हैं तो टेन वाई माइनस वाई, ये nine y minus nine x equals minus forty five, nine common, एक minute, nine y minus nine x equals minus forty five, nine common आ जाएगा तो वाई माइनस एक्स इक्वल्स नौ पंजे पैंतालीस, ये हमारा आ गया। अब दो इक्वेशन है, इनको सॉल्व कर दो, थोड़ा सा लंबा पड़ेगा वैसे अगर ऑप्शन से यहाँ पे, क्योंकि काफी थोड़ा सा टिपिकल हो जाएगा, चलो ऑप्शन से भी देखेंगे इसको। ओके, अब यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, दो एक्स दो वाई और ये दो पंजे दस हो जाएगा। मैं यहीं पर कर दे रहा हूँ। अब इनको सॉल्व करो, ये कैंसिल हो गया। ओके, अब ये भी कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, माइनस सात में से दो गए तो ये माइनस का फाइव वाई और इधर भी माइनस का टेन, तो y की वैल्यू क्या आ गई, पाँच दूनी दस, दो आ जाएगी। जब y की वैल्यू दो आ गई तो अभी हमारे पास यहाँ पर इक्वेशन आया था ना कि y minus x equals five, तो दो में से कितना माइनस करें कि, आ, पाँच आ जाए। एक मिनट, इक्वेशन थोड़ी सी, या चलो बस y की वैल्यू इसमें पुट कर दो। ओके, तो ये क्या, चौदह माइनस दो एक्स इक्वल्स जीरो, तो चौदह इक्वल्स दो एक्स, तो x की वैल्यू क्या आ गई, सेवन आ जाएगी। ओके, तो एक सेवन, x की value seven, the sum of digit of the number is, तो सेवन और दूसरा क्या आया टू, तो seven plus two nine will be the required answer, means option number B will be correct. <clears throat> थोड़ा सा यहाँ पे, अ, काफी टाइम लग गया। ये जो चीजें मैं यहाँ पे करके दिखा रहा हूँ ना, इसको आप लोग अपने मस्तिष्क में, ब्रेन में, आ, करके देखना है। ये पेन का यूज बहुत कम करना है। ओके, मैं यहाँ पे समझाने, समझाना मेरी मजबूरी है क्योंकि बहुत सारे बहुत लेवल के बच्चे हैं, तो पर जिसकी प्रैक्टिस होती चले जाए, यूज कम करते चले जाओ। अगला प्रश्न, on multiplying a number by seven, all the digits in the product appear as threes, the smallest such number is. अब यहाँ पर रूल्स ऑफ डिविजिबिलिटी आप लोगों को एक याद रखना है कि यदि किसी संख्या के सभी अंक छह बार रिपीट हो रहे हो, मैं फिर से बताऊँ, जैसे एक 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 छह बार हुआ, दो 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 दो, तीन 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 तीन, छह बार हुआ। अगर कोई भी संख्या के अंक छह बार रिपीट हो रहे हो तो ये संख्याएँ तीन, सात, ग्यारह, तेरह, इक्कीस और सैंतीस से पूरी पूरी भाग होंगी। ये याद कर लेना रूल्स ऑफ डिविजिबिलिटी। देखो क्या होगा, इसमें पूछ रहा है कि सात की मल्टीप्लाई किससे करें कि सब, सभी अंक तीन आए। अब सात की गुणा किससे करें कि इसके सभी अंक तीन आए, हमें नहीं पता क्या होगा। तीन नहीं आया, फिर तैंतीस करके देखोगे, फिर ट्रिपल थ्री करके देखोगे, ओके, यही तो करोगे। अब जब हमें रूल्स ऑफ डिविजिबिलिटी से पता है कि अगर अंक छह बार होंगे, अगर सात की गुणा मुझे नहीं पता किससे करनी है, पर जब सभी अंक तभी होंगे जब ये छह बार होंगे, ओके, तो हमें बस इसकी वैल्यू निकालनी है। इसको क्या करो, सात से भाग दे दो, तो ये कितना आ जाएगा, आ, सात चौक अट्ठाईस, पाँच तिरपन, सात सत्ते उनचास, चार तैतालीस, सात छः बयालीस, एक तेरह, सात एकम सात, छः सात नेम तिरसठ, four seven six one nine, option number C is correct. मैं फिर से रिपीट कर दूं, छह बार अगर रिपीट होगा तो तीन सात ग्यारह तेरह इक्कीस और सैंतीस, इनसे पूरी तरह भाग होगा। चलो बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। कहता है if the difference of two number is three, if the difference of two number is three, x minus y is three and difference of their squares is thirty nine, x square minus y square is thirty nine, then the larger number is, okay मैंने क्या बताया था अभी आपको कि अगर कभी भी ये इस तरीके से दिया है तो फॉर्मूले का यूज होगा ही होगा, बहुत छोटा हो जाता है। देखो कैसे करेंगे, ये क्या हो जाएगा, x minus y x plus y equals thirty nine. अब x minus Y की वैल्यू क्या है, थ्री है, तो three x plus y equals thirty nine, तो x plus Y की वैल्यू क्या आ गई, थर्टीन आ गई। आ गया यहां से तीन उधर डिवाइड हो गया। अब then the larger number, okay हमें यानी कि नंबर निकालने ही पड़ेंगे, तो ये जस्ट इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा। x plus Y की वैल्यू थर्टीन, इनको जोड़ दो, ये टू एक्स इक्वल्स सिक्सटीन, x की वैल्यू क्या आ गई, एट आ गई। जब एक आठ है तो दूसरी पांच हो जाएगी, बड़े वाला पूछा था तो बड़े वाला क्या आ गया, आठ, ये हमारा उत्तर आ गया। ओके चलो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न, ओके अगला प्रश्न, ओके मेरे ख्याल से दस क्वेश्चन हो गए हैं आप लोगों के, तो चलो आज के लिए इतना ही काफी है, क्योंकि मैंने टारगेट रखा है कि ज्यादा क्वेश्चन नहीं। और मैं ये बता दूं कि मैं ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर्स के ही करा रहा हूं, जो आ, जो पिछले जितने भी पेपर हुए हैं, चाहे आपके डीएसएसबी में, AEES में, केवीएस में, एनवीएस में, जो टीचिंग एग्जाम से अलग भी हैं और जो मुझे लगता है कि इनके आने, क्योंकि लेवल वो लोग अप कर रहे हैं, ओके, तो ऐसे ही क्वेश्चन लिए हैं, प्रैक्टिस करो आप लोग सभी के सभी बच्चों। जो प्रॉब्लम्स हैं वो भी आपके Telegram पे वहाँ पे Share करो, आपस में भी आप लोग डिस्कशन करो। ओके, जिसने Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है वो ज्वाइन कर लो। एंड वन मोर थिंग, मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की है तो वहाँ पे एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो। रीज़न ओ AEES के जो दो प्रीवियस पेपर हैं वो आपको वहाँ मिल जाएंगे, उसी फॉर्मेट में आप उसको वहाँ पे सॉल्व करके देख सकते हो। तो चलो, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आज के लिए। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगली क्लास में कल। Thank you.